नमस्कार मैं हूँ आपके साथ एंशा, नेशनल डूरो 94 पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, इस वक्त की खबर उत्तराखन के चमौली से आ रही है थैंग गाउं के कुछ ग्रामिर पानी के एक बून के लिए तरस रहे हैं विकासखन जोशिमट पैनखंडा का सुदूर वर्ती गाउं माना जाता है थैंग गाउं, कहने को इस गाउं में काफी घनी आबादी है, ये गाउं बदरिनाथ नेशनल हाईवे से काफी दूर है, बदाने थैंग गाउं में भी प्रधान मंतरी घर घर नल योजना चलाई कहना है कि जैसे तैसे करके उनके घरों तक पानी का पाइप जरूर पहुचा, लेकिन उन पाइपों में पानी की एक बून भी नहीं आई, हम लोग काफी दुखी हैं, हाला कि कुछ परिवार प्रधान मंतरी घर घर नल योजना का लाव इस गाउं में जरूर लेते हुए द तरस रहे हैं, तो मॉली से देखिए रिपोर्ट नवीन सिंग के साथ, यहां पर देखिए जो में स्रूत पानी का स्रूत है, वो यहां पर जो कि तिरपाल से टैंक बनाए गया, यह खाली तिरपाल है और यहां से में जो पानी जाता है, तो यह पानी खाली टैंपरेली भी वस्ता कर रखिए, आप देख सकते हैं, यह देखिए, यह पानी यहां से ऐसे जल्ब स्रूत है, और यहां से खाली पैप को लगा रखा यहां पर और यह देखिए यह हाल है हमारा गाउं का यह देखिए यहां से पाने जाड़ा यह प्रिपाल देखिए काले जो बर्सादी है उसका जो है कि टैंक बनाए गए कि अब उसका है इसे नागीमे Judeja जो एफजी दिंश में पानी पाली तक वीघा जाने बसको और मोगा धने थाल के इस तर स्थनी मेशादर देखिए कर गए लिए जाओ। लेंडर पिचेड़ी पानी पर दिया कि इनकोरी पर आँ तुम जोसी मठका सुदूर वर्ती गाउं मना जाता है थेंग गाउं जिस ठेंग गाउं में काफी घनी आबादी देखी जा सकती है आपको बताते हैं कि ठेंग गाउं बद्रिनात नेशनल हाइवे से काफी दूरी पर मौजूद है ठेंग गाउं के स्थानिय गरामिणों का कहना है कि उनके काउं में भी पहुची थी परधान मंत्री घर घर नल योजना का लाब ठेंग गाउं में जरूर लेते वे देखे जा रहे हैं लेकिन कुछ परवार ऐसे हैं जो परवार इस वक्त पानी के एक-एक भूंत के लिए तरस रहे हैं पीडित परवारों का कहना है कि योजना गाउं तक तो जरूर पहुच चुकी हैं लेकिन जिसका लाब हम लोग नहीं ले पा रहे हैं ऐसे में जो वहाँ पर पीडित परवार है वो परवार इस वक्त पानी के एक एक गूंद के लिए तरस रहे हैं कैमरामेन साथी कन्या कोली के साथ नभीन सिंकेत